Hello friends, welcome back my YouTube channel cook with hub. आज हम लोग बनाएँगे पनीर लबाबदार। यह पनीर बहुत ही टेस्टी बनती है। आप एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। तो आइए शुरू करते हैं। लिए एक टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च, एक टीस्पून गरम मसाला, एक टीस्पून धनिया पाउडर, आधा टीस्पून जीरा पाउडर, एक टीस्पून हल्दी पाउडर और एक टीस्पून पनीर मसाला लिया है। 50 ग्राम फ्रेश क्रीम, तीन मीडियम साइज़ के टमाटर कटे हुए, तीन मीडियम साइज़ के प्याज कटे हुए, 25 ग्राम किशमिश, 25 ग्राम काजू, 50 ग्राम फ्रेश मटर 500 ग्राम पनीर को स्क्वायर शेप के बड़े टुकड़ों में काट लें। हमने सारे पनीर को स्क्वायर शेप के बड़े टुकड़ों में काट लिया है। थोड़ा सा पनीर गार्निशिंग के लिए और ग्रेवी में डालने के लिए बचा लें। कटे हुए पनीर पर हल्दी पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर मिलाकर अच्छे से मिक्स करें। पनीर में हल्दी पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्च मिलाने से इसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया होता है और कलर भी बहुत बढ़िया बन के रेडी होता है, इसलिए हम इसमें कश्मीरी लाल मिर्च और हल्दी पाउडर मिलाते हैं। गैस पर पैन चढ़ाकर गरम कर लें, फिर तीन टीस्पून रिफाइंड ऑयल या जो भी ऑयल आप खाते हैं उसे डालकर अच्छे से तेल को हीट होने दें। तेल गरम होने के बाद पनीर के बड़े टुकड़ों को वन बाय वन करके तेल में डाल दें। इतना तेल ना डालें कि पनीर आपका बिल्कुल उसमें डूब जाए, बस इतना ही तेल डालें जिसमें आपका पनीर फ्राई हो सके। सारे पनीर को उलट पलट कर अच्छे से फ्राई कर लें। हमने सारे पनीर को फ्राई कर लिया है। अब चलते हैं ग्रेवी बनाने की ओर। ग्रेवी बनाने के लिए हमने यहाँ पर 25 ग्राम लहसुन, तीन तेज़पत्र, चार हरी मिर्च, दो लाल मिर्च, थोड़ा सा हरा धनिया, तीन चार दालचीनी के टुकड़े, गोल मिर्च, लौंग और दो बड़ी इलायची लिया है। गैस पर कढ़ाई या पैन चढ़ा के अच्छे से हीट कर लें। फिर जिस तेल में हमने पनीर फ्राई किया था उस तेल को इसमें डाल दें। ध्यान रहे हमें ज़्यादा तेल का यूज़ नहीं करना है। जब हमारा तेल अच्छे से हीट हो जाए तब हम इसमें 25 ग्राम लहसुन, चार हरी मिर्च, तीन मीडियम साइज़ के प्याज, तीन मीडियम साइज़ के टमाटर, एक इंच अदरक का टुकड़ा, 25 ग्राम काजू, 25 ग्राम किशमिश डालकर अच्छे से मिक्स करें। मिक्स करने के बाद आप स्वाद अनुसार इसमें नमक डालकर पाँच मिनट के लिए इसको ढक दें। पाँच मिनट बाद आप देख सकते हैं हमारी सब्जियाँ थोड़ी नरम हो गई है। अब इन सब्जियों को एक बाउल में निकाल लें। फ्राई की गई सब्जियों को अच्छे से ठंडा कर लें, फिर इसको मिक्सर जार में अच्छे से पीस लें। गैस पर कढ़ाई चढ़ाकर गर्म कर लें। तीन टीस्पून इसमें सरसों का ऑयल डालकर अच्छे से हीट कर लें। तेल हीट होने के बाद आधा टीस्पून जीरा, दो लाल मिर्च, तेज़पत्र, दालचीनी के टुकड़े, दो बड़ी इलायची, लौंग, गोल मिर्च डालकर अच्छे से भून लें।
आधा मिनट भूनने के बाद हम इसमें सारे मसालों को डालकर आधा मिनट के लिए फिर से भून लेंगे। आधा मिनट भूनने के बाद पिसी हुई ग्रेवी को डालकर इसमें अच्छे से मिक्स करें। पाँच मिनट के लिए पैन को कवर कर दें। पाँच मिनट बाद आप देख सकते हैं कि थोड़े थोड़े तेल हमारे मसालों से बाहर आने लगे हैं। मटर को बॉयल कर लें। बॉयल किए गए मटर को डाल दें। फ्रेश क्रीम डाल के अच्छे से पाँच मिनट के लिए फिर से पैन को कवर कर दें। पाँच मिनट बाद आप देख सकते हैं हमारे मसाले पूरी तरीके से पक गए हैं। अब हम इसमें आधा लीटर पानी डालकर अच्छे से पकाएँगे। ग्रेवी में ज़्यादा पानी ना डालें, नहीं तो आपकी ग्रेवी बहुत पतली हो जाएगी। ग्रेवी थोड़ी गाढ़ी रहती है तो ही पनीर लबाबदार अच्छी बनती है। अब थोड़े से पनीर को ग्रेवी में रेत कर डाल दें, बाकी पनीर रख लें ऊपर से गार्निशिंग के लिए। फ्राई किए गए सारे पनीर को ग्रेवी में डालकर पाँच मिनट के लिए हाई फ्लेम पर पका लें। पाँच मिनट बाद आप इसमें स्वाद अनुसार नमक डालें। ध्यान रहे, पहले भी आपने नमक डाला था। आधा टीस्पून जीरा पाउडर, काला नमक और धनिया डालकर अच्छे से मिक्स करें। अब बचे हुए पनीर को ऊपर से गार्निश कर दें और गैस को बंद कर दें। अब आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया पनीर लबाबदार बनकर रेडी हुई है। गरम गरम पूड़ी या पराठों के साथ सर्व करें। अगर चैनल पर नए हैं तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.